अम्रोह जन्पत के हसनपुर कोतवारी छेत्र के आंतगरत आने वाले गाउं करन खाल का ये पूरा मामला है जहां की रहने वाली पजपन वर्षी महला मंग्या देवी जोपडी से बने घर में अकेली सो रही थी घटना के वक्त उसका पती ब्रजपाल अपने बेटों के साथ खेत पर काम करने के लिए गया था बताते हैं कि महला जब घर पर सो रही थी तब ही किसी अग्यात कारणों से घर में आग लग गई जिसकी वजह से आपको उता दे जिसकी वजह से महला जलकर राख हो गई और आग की लपटे देकर आसपास के लोगों ने शोर मचाया जिसक अगर घटना के पीछे कोई आरूपी होगा तो उसका पता लगा कर उसको सक्त से सक्त सजा दिलाई जाएगी क्या नाम है म्रणाम पूरान सर बटाओ यहां कैसलिक क्या हम तो काम पहें तीनों बाब बेटा हमें नहीं पता है किसने लगाई किसने ना लगाई और यह साड़े तीन बजे का आसपास कर आग लगी है यह डूटी पैसा आई जब पता लगी एक पड़ोशी ने बताई किन हमारे लगी तो काम पहां वहसा है जब अर दो काम पहें को लुप उप तो मतलब लाइट लगी क्या ना लाइट हो कोई क मोड़ी किसको का सकते है thing ना मरी किसे कोई दिप निशी तो क्या इसिती जी अश्य हिस्म मधी अश्तितीते क्या हें उता हम घ्श तो जल जालना हो ग इसके हमें जाद चाहिए पूरी तो कोई अधिकारी आया है अधिकारी अभी तक तो आय नहीं है फोन भी किया है और देखो इंतिजार में अभी तक सो नंबर के गाले आई हुई है क्या नाम आपका बिरेशपाल कहां की निवासियों करनखाल तो बताओ यह जो आग लगी क्या मामना है अधिकार जिम्मा यहां पर आयों तो बहुल आग लगी है मिले मुझे अधिक बुड़िया इसी में पड़िया जलगी जम्म्मा आयो तिर इसमें क्या हुआ है अग्या अहेक किस दो समय मंदाये माम आई आप है इसे शार्ग ब्जडिका स्वार ठी जो औनि क्या है बई चाले मंदे पंज हैü हम मोपे पेसे बई कुछी से कोई दुस्मानिया गुछ दुस्मानिट मुच्छा किसी सुनीई लिवारी बढम इंटाय यहां बता है जहां पड़ी वाग लगी जहां पड़ी में बुढ़िया जलगी कोते हैं यह तैसील हसनपुर हसनपुर विदान सभागी गाहों करनखाल में इस उबे की घटना है लगो तीन वजे की घर में यह बिरद सोई हुई थी और सूचना मिले जब कर आग लगी है और लगने के बाद वह पचास परशेंट जल चुकी है और उनकी मौत हो गई है हम सब मोखे पैंश समय कोतवाल साब भी है उनका पूरा इस्टाब है सभी घ्रामबासी है इसमें जाच कर रहे हैं किन कारणों यह आग लगी है और इनके पोस्मार्टम को भेज रहे हैं इसमें कारण यह घर में आग लगी है और आग लगने कारण इनकी जान गई है